हेलो फेंड्स वेलकम टू मैं चनल मोबाइल विपैर ट्री आज किस वीडियो में हम एजी जेटेक प्लस और यूए फाई के कमपेरिजन के ओपर वीडियो बना रहे हैं क्योंकि हमने अभी तक इमेंसी के ओपर जितने भी वीडियो बनाई है उसमें बहुत से हमारे वीवर्स कोशन करते थे के सर इजी जेटेक प्लस बॉक्स ज्यादा अच्छा है या या यूए फाई बॉक्स तो अगर आप इन दोनों बॉक्स के बरे में जानना चाहते हैं कि कौन सा बॉक्स अच्छा क्या-क्या ऐसे सरी जाती है उसके बाद में और इनकी क्वालिटी के ऊपर उसके बाद में इनकी क्या-क्या काम करते हैं या मतलब कौन सी इसके अंदर इंपोर्टेंट चीजे हैं जिसकी वज़े से अपने आप में खासियत रखते हैं या कौन सा बॉक्स बेस्ट है तो वह इसनी सारी एसे साईव गरकार आते एक तो हमारा बॉक से अता है उसके बाद माना एक को इंकới बद एसने का यह को इंद कर मारने इस साथ मेंधने गंड्य उसके बारे उसके बाद में तो इतना सब सामन इनके साथ में आता है आप हम इन भॉक्स कि और इनके एससे सरी टृक्षि के और बात करते हैं देखिए यह फाइ बॉक्स का जो में इंटर पार सह है इसमार्ट काड लगा हुआ होता है यहान पर इसमय आजे संगाल अपक्रेश सॉत का है और इसकी तीन LED यहां पर लगई हो यहां पर इसका एक USB उन्होंने हब दिया हुआ जिसे किसी मोबाल में अगर USB कनेक करना तो उसके लिए यहां पर इन्होंने दिया हुआ और यह इसका जो बॉक्स है यह प्लास्टिक बॉडी में आता है और कफी light weight आता है और इसके बाद मे और इदर जो एक socket है इसके अंदर 153 और 254 mmC लगती है और इसके बाद में देखिए है अब हम बात करते हैं यह देखिए एक इसका जो socket है थोड़ा पास से इसमें लगा हुआ हुआ है देखिए जिसमें BJ221 और 254 है और यह देखिए यह EasyJTag प्लस जो है यह बॉक्स है इ यहां पर 20 पिन का इमेंसी का इसके अंदर इंटरफेस है और इसमें 4 LED लगी हुई है लेकिन इनका जो बॉक्स है काफी हेवी है क्योंकि यह Aluminum Body का बना हुआ है Metal Body में है पूरा यह उसके बाद में इसके अंदर की PCB है मतलब बहुत यह देखिए हेवी आता इसका जो PCB आता यहां पर आप देखेंगे स्मार्ट का सॉकेट है यह इसका बॉक्स का हुआ और देखिए अब यह जो है EasyJetec Plus की आप accessories देखेंगे तो यह BGA254 है लेकिन इसके अंदर आप जो UFS चिप आती है उससे भी कनेक कर सकते है यह 2-in-1 वाला इसका BGA जो इसका सॉकेट है इसके अ देखिए उसके बाद यह BGA153 है और यह सॉकेट भी जो है BGA153 यह UFS के लिए है और यह हमें अलग से लेना पड़ता है यह वाला जो सॉकेट आता है यह साथ में आता है लेकिन एक जो है यह अलग से लेना पड़ता है उसके बाद में देखिए यह भी UFS का है यह BGA95 है जो EasyJtech Plus box है यह से support करता है इसके अंदर UFS के लिए option दिया हुआ है मैं अभी आपको एक उसका log दिखा रहा हूँ इसमें आप देखेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर इसमें देखिए UFS का टेव है इसमें option अभी जरूर कम है लेकिन log खुलने का काम हमारा हो जाता है देखिए यहाँ पर read UFS GPT info read UFS chip write UFS chip और unlocking से related यहाँ पर इसके अंदर options हैं अभी लेकिन UFI के अंदर UFS chip का support बिल्कूल भी नहीं है और मैं आपको इसमें एक चीज़ और बताता हूँ जो हमारा EasyJtech Plus है इसको बनाने वाली company Z3X है जो Z3X Samsung और Samsung Pro Tool बनाती है उनी का Z3X LG Tool भी आता है तो यह Z3X का है और इसका server काफी पुराना है क्योंकि जो EasyJtech Plus है यह EMC के लिए है खासकर लेकिन इसके पहले EasyJtech आता था जो की Plus नहीं था normal EasyJtech था जो की Jtech पर काम करता था लेकिन EasyJtech Plus दोनों पर ही काम करता है और इनके server की खासियत यह है क्योंकि काफी पुराना box है तो इसके उपर Jtech के भी भहुत सारी files upload है और EMC की बहुत सारी files upload है और आपको मैं एक शीर जिसमें बताना चाहूंगा जो Samsung की file है जो इनके server पर Samsung की file है उसके अंदर बहुत सी memory card वाली MMC वाली firmware भी है MMC repair करने वाली तो उसके आप सब पता चल सकता है कि कौन-कौन से Samsung जो है memory card से भी काम हो सकता है तो इसका जो support है वो बहुत पुराना है और इसका जो file होगा collection इनके server पर वो बहुत ही जबर्जस थे UFI को भी ज़्यादा time नहीं हुआ है इस वाज़ा से इनका भी collection अच्छा है लेकिन Easy Zetec Plus का बहुत अच्छा है और इनकी जो shell है उसमें आप बहुत ही आसानी से जो है उसके अंदर download कर सकते हैं और जो हमारा UFI box है उसका server भी अच्छा है लेकिन comparison to Easy Zetec Plus इनका थोड़ा सा collection कम है उसके मुकाबले मतलब इनके थोड़ी कम file है उस पर file collection अच्छा और systematic जमा हुआ है और उसके बाद मैं बात करूँ जैसे अगर कोई मुझसे पूछे कि हमें UFI लेना चाहिए या Easy Zetec Plus तो देखिए UFI box जो है वो चलाने में काफी easy है और EMC में मेरे हिसाब से लगबग लगबग ये बहुत अच्छा box है काफी easy है और इसको जो first time चलाना चलाना मतलब जो use करते हैं उनके लिए बहुती easy है सीखने के लिए तो ये एक अच्छा box है लेकिन अगर बाग professionally की जाए तो easy Zetec Plus ज्यादा अच्छा है कुछ ऐसे deep level का option है जो easy Zetec Plus में है लेकिन UFI में नहीं है और जैसा कि मैंने बता है कि easy Zetec Plus UFS chip को भी support करता है लेकिन जो UFI box है अभी इन्होंने कोई announcement नहीं करी है कि इसके अंदर UFS chip को support होगी हो सकता है कि इनके BGA socket आए या यह भी हो सकता है कि उनका UFS के लिए box ही नया निकाले तो अभी इस चीज के बारे में कोई information नहीं है लेकिन जो हमारा easy Zetec Plus है इसमें मैं आपको बता दूँ अगर जब हम box की purchase करते तो हमें इतनी इससे सरी मिलती है लेकिन हमें UFS के socket अलग से खरीबने पड़ते है जो कि एक socket जो है देखी मैं आपको socket दिखाता हूँ देखी जो यह BGA के socket है यह जिसे 153 का है उसके बाद में 95 का है तो यह जो socket है यह एक socket अलग से 6-7,000 रूपे का आता है और UFS chip के लिए अगर हम 3 socket खरीबते हैं तो लगबग लगबग यह 20-21,000 रूपे के आता है तो यह हमें socket अलग से purchase करने पड़ते है UFS के लेकिन हमारा जो यह EasyJetec Plus box है यह UFS को support करता है कि मैंने भी यह logs आपको दिखाया है और UFS के software में UFS का भी कहीं भी कोई option नहीं है तो अगर आप EMC का काम करना चाहते हैं तो मेरे साब से दोनों box ही अपने पास होने चाहिए लेकिन अगर आप जैसे चाहते हैं कि इन दोनों में से हमें कोई एक box लेना है और अगर आप UFS chip पर काम अगर नहीं करना चाहते हैं तो और EMC के इसाब से देखा जाए तो UFS box में कोई कमी नहीं है बहुत अच्छा box और बहुत easy box है और अगर आप चाहते हैं कि EMC के साथ साथ हम UFS पर भी in future अच्छे से काम करें तो मेरे इसाब साब को easy z tech plus लेना चाहिए क्योंकि इसमें UFS अभी ही supported है और हमें उसके लिए बस थोड़ा सा additional खर्चा करना होता socket के लिए जो हमारे requirement के साब साम ले सकते हैं और इसमें की जिससे में ने दिखा देखिए ये तो UFS का जो ये socket है इसमें BGA का ये साथ में है लेकिन इसमें देखिए BGA के लिए ये देखिए modify करने वाला adapter भी साथ में आता है तो ये आपके ओपर depend करता है पर मैं ये कहूंगा अगर कोई मुझसे पूछे के EMC के लिए पूरा cover करने के लिए हमारे पास कौन सा box इनमें से होना चाहिए तो मैं कहूंगा दोनों ही box होने चाहिए पर startup के लिए UFI ठीक है जब आपका काम अच्छा चलने लगे आपके running अच्छी हो जाए और आप EMC को अच्छे से समयने लगे अच्छे से उसके उपर काम करने लगे तब आप EasyJetek Plus ले सकते हैं देखिए कीमत में अगर बात करूँ तो अभी फिलाल में जब lockdown नहीं लगा था उस समय तक दोनों ही box कीमत लगबग लगबग 18-19,000 रुपे थी अभी lockdown के बाद मैं कहे नहीं सकता हूं कि rate बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे या कम होंगे तो अभी इस बारे में मैं नहीं कहे सकता लेकिन lockdown के पहले तक इनका जो rate था वो लगबग लगबग 18-19,000 रुपे का था और दोनों ही box अपने अपनी जगह पर अच्छे हैं काफी अच्छे box है, EMMC के लिए तो दोनों ही box अच्छे हैं तो आप जैसा भी चाहें इनमें से खरीज सकते हैं और वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कीजिए, हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस तरह की वीडियो बनाते रहते हैं थैंक्स फॉर वाचिंग झाल झाल